Like a Hellcat.
So guys welcome back मेरे YouTube channel uranium hacker पर। और आज हम बनाने वाले हैं एक powerful rechargeable vaccumcleaner. ये जो है बहुत ही ज़्यादा पावरफुल भी है और इसका जो बैग है बहुत ही ज़्यादा टाइम लगाता है भरने में। और आप इसको ओपन भी कर सकते हैं, मैं आपको भी इसको ओपन करके दिखा देता हूँ। यहाँ से ओपन हो जाता है, आप इसके बैग को यहाँ से खाली कर सकते हैं। और इसमें है यहाँ पर एक फैन, अंदर है एक रिचार्जेबल बैटरी और यहाँ पर एक यू एस बी पोर्ट, जिससे आप इसको मोबाइल के चार्जर से कभी भी चार्ज कर सकते हैं। और ये चार्ज करने में सिर्फ और सिर्फ दस मिनट लेता है, ये दस मिनट में ही फुल चार्ज हो जाता है। सो गाइज आज हम इसी को बनाने वाले हैं, पर बनाने से पहले आप मेरे चैनल को करिए सब्सक्राइब, मेरी वीडियो कर दीजिए लाइक, नीचे एक कमेंट ठोक दीजिए। तो चलिए जल्दी से करते हैं वीडियो को शुरू। सो गाइज छोटा सा बट powerful vaccumcleaner बनाने के लिए आपको यहाँ पर चाहिए होगा एक कुछ ऐसा सा बॉक्स। आप थोड़ा अलग शेप का भी ले सकते हैं, मैंने यहाँ पर ऐसा लिया है। और अब हम क्या करेंगे, हम लेंगे कुछ भी कंटेनर जो ऊपर से फ्लैट हो और जो हमारा ये कंटेनर है इसके आधे तक ही पहुंचे। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ से हम इसकी मार्किंग कर लेंगे इसको गोल घुमाकर, जिससे कि जो हमारी मार्किंग है बिल्कुल सीधी बनेगी। सो गाइज यहाँ पर मैंने इसको मार्क कर लिया और अब हम यहाँ से इसको कट कर लेंगे। गाइज मैंने यहाँ पर इनको कट कर लिया, जैसा कि आप देख सकते हैं। मैं इसकी कैप यहाँ पर ओपन कर देता हूँ और अब हमें यहाँ पर इतने पार्ट को कट कर लेना है, आपको सिर्फ इसको आधा ही कट कर लेना है। तो मिलते हैं कट करने के बाद। तो गाइज मैंने यहाँ पर इसको कट कर लिया और अब आपको लेना है यहाँ पर एक क्लॉथ का बैग। और अब आपको क्या करना है, इसको यहाँ पर कुछ इस तरीके से स्टिक कर देना है। तो मिलते हैं स्टिक करने के बाद। सो गाइज मैंने इसको यहाँ पर कंप्लीट कर लिया है। ये जो है इसका पीछे का पार्ट जिसमें डर्ट कलेक्ट होगी वो कंप्लीट हो चुका है। मैंने जो है इसको यहाँ पर स्टिक कर दिया है और यहाँ पर एक होल कर दिया है, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो हम इसको रखते हैं अभी के लिए साइड में और अभी हम लेंगे इसका कैप और यहाँ पर लगाएंगे हम वो नोजल जो डर्ट को खींचेगी। तो उसके लिए मैंने क्या करा है, यहाँ पर ली है एक पी वी सी पाइप, जिसको थोड़ा सा गर्म करके यहाँ से मोड़ दिया है और यहाँ से थोड़ा सा काट दिया है। तो अभी हम कर लेंगे इसमें एक होल जो कि होगा बिल्कुल इसके साइज का, और फिर कर देंगे इसको नीचे वाली साइड पर यहाँ पर कुछ इस तरीके से फिट। तो मिलते हैं इसको करने के बाद। गाइस मैंने कर लिया इसको यहाँ पर स्टिक, जैसा कि आप देख सकते हैं। यहाँ पर मैंने ग्लूगन का यूज़ किया इसको स्टिक करने के लिए, जिससे कि ये लीकेज प्रूफ भी हो जाए। आप इसकी जगह एमसील का यूज़ कर सकते हैं। और अब हम इसको रख देंगे साइड में। ये जो हमारा कंप्लीट हो चुका है। हम लेंगे यहाँ पर हमारे बॉक्स का आगे वाला पार्ट जिसपे हम उस कैप को लगाएंगे। तो यहाँ पर मैंने एक कार्डबोर्ड का पीस कट किया है जो कि बिल्कुल इस सर्कल के डायमीटर का है।
जैसा कि आप देख सकते हैं ये जो है इसमें बिल्कुल फिट हो रहा है और इसके सेंटर में मैंने एक होल कर दिया है। तो मिलते हैं इसको स्टिक करने के बाद। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने इसको बिल्कुल अच्छे स्टिक कर लिया। और मैं आपको एक बात बता दूं, इस वीडियो में जो भी पार्ट्स यूज़ कर रहा हूँ उसका लिंक मिल जाएगा आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और आप उसको वहाँ से ऑनलाइन बाय कर सकते हैं। तो अब आपको यहाँ पर चाहिए होगी एक डीसी मोटर। ये जो है थोड़े छोटे साइज़ की, आप इसमें नॉर्मल जो खिलौनों में डीसी मोटर होती है उसको भी लगा सकते हैं, पर उसके लिए आपको इसका जो साइज़ है वो भी बड़ा करना पड़ेगा। मैंने इसलिए यहाँ पर इसमें छोटे वाली यूज़ किया है। तो अभी मैंने ये जो होल किया है इसमें से मैं इसका शाफ्ट को बाहर निकाल दूंगा और ये जो है इसके ऊपर आ चुका है जैसा कि आपको दिख रहा होगा। और मैं इस मोटर को यहाँ पर फिक्स कर दूंगा। तो मिलते हैं फिक्स करने के बाद। यहाँ पर मैंने जो है इसको स्टिक कर लिया है और मैंने यहाँ पर इसके ऊपर लगा दिया एक छोटा सा propeller. इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, बाकी आप इसको घर पर भी बना सकते हैं। तो अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर लूँगा एक थ्री पॉइंट सेवन वोल्ट की बैटरी। इसको मैंने ही बनाया है साल्ट वाटर से और ये जो है रिचार्जेबल भी है। इसके लिए मैं इसमें यूज़ करूँगा यहाँ पर एक थ्री पॉइंट सेवन वोल्ट का charging module. इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर आपको बैटरीज वगैरह का इसमें यूज़ नहीं करना तो आप इसमें एडेप्टर भी लगा सकते हैं, पर ये जो है रिचार्जेबल है तो इसलिए मैं इसमें चार्जिंग मॉड्यूल और बैटरी का यूज़ कर रहा हूँ। तो अभी हम क्या करेंगे, ये जो चार्जिंग मॉड्यूल के वायर हैं इसको हम जोड़ देंगे बैटरीज की वायर पर और आपको इन सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और इसकी आपको बाद में डायग्राम भी मिल जाएगी जिसकी वजह से आपको इसके कनेक्शन समझ आ जाएंगे। तो चलिए मैं अभी इनको कनेक्ट कर लेता हूँ, फिर मैं आपको डायग्राम दे दूंगा जिसकी वजह से आपको इसके जो कनेक्शंस है वो समझ आ जाएंगे। मैंने यहाँ पर जो इसके कनेक्शंस है वो कर लिए हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। मैंने जो है मैंने इसमें अपनी बनाई हुई बैटरी इसलिए नहीं लगाई क्योंकि वो थोड़े बड़े साइज़ की थी और मैंने जो है बैटरी को इसके अंदर फिट करना था और इसलिए मैंने इसमें छोटी बैटरी लगाई है, पर ये थोड़ी कम एम एच की है तो इसलिए मैंने इसको इसके अंदर ही चिपका दिया है। और यहाँ पर है हमारा चार्जिंग मॉड्यूल जो कि डायरेक्टली बैटरी के साथ कनेक्टेड है। मैं आपको इसकी डायग्राम अभी दे दूंगा, आप उसमें से देख सकते हैं। अगर आपने बनाना है तो उसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो अभी जैसे ही मैं इसका ऑन करूंगा यहाँ से इस बटन से तो इसका फैन घूमने लग पड़ेगा कुछ इस तरीके से। और अब हम इसको चार्ज भी कर सकते हैं। जब इसकी बैटरी फुल हो जाएगी तब यहाँ पर ब्लू लाइट दिखेगी और जब बैटरी फुल नहीं होगी तो यहाँ पर रेड लाइट दिखेगी। मैं आपको थोड़ा चार्ज करके दिखा देता हूँ। ये जो है मोबाइल के चार्जर से भी चार्ज हो सकता है। यहाँ पर मेरे पास है छोटी सी यू एस बी, इसको मैं लगाता हूँ इसमें। तो गाइस देख सकते हैं मेरी बैटरी यहाँ पर फुल चार्ज है, जिसकी वजह से ये यहाँ पर ब्लू लाइट दिख रही है, शायद से आपको दिख रही हो। अगर बैटरी मेरी थोड़ी सी कम चार्ज होती तो यहाँ पर रेड लाइट दिखती। मैं अभी इसको हटा देता हूँ। सो गाइज अब हम लेंगे अपना यह बैक वाला पार्ट, इसको कर देंगे हम यहाँ पर स्टिक। आपको एक थोड़ी सी बटन को बाहर ही रखना है, मैंने बटन को कट करके यहाँ पर ऐड कर दिया है। तो मैं यहाँ पर इसको ऐसे स्टिक कर दूंगा अच्छे से, आपको इसको पूरा अच्छे से बंद कर देना है। तो मिलते हैं इसको स्टिक करने के बाद।
सो गाइस, मैंने यहाँ पर इसको स्टिक कर लिया जैसा कि आप देख सकते हैं, और यहाँ पर मैं इसका propeller जो कि ऑन करने से ऑन हो रहा है। और अभी मैं आपको इसको चार्जिंग लगा के दिखाऊंगा। चार्जिंग के लिए मैंने यहाँ पर एक छोटा सा पोर्ट रखा हुआ है। अभी मैं इसको यहाँ इस यू एस बी पे चार्जिंग लगा के दिखाता हूँ। ये जो है पिन डी टाइप है, ये देख सकते हैं ये चार्ज हो रहा है। मैंने इसको थोड़ा सा टेस्ट करा था जिसकी वजह से इसकी जो है रेड लाइट दिख रही है। अभी जब ये चार्ज हो जाएगा तभी जो लाइट है ये ब्लू कलर की हो जाएगी। अभी मैं इसको चार्जिंग को बंद कर देता हूँ क्योंकि मैंने अभी इसको चार्ज नहीं करना है। तो गाइस अभी हम करते हैं इसकी टेस्टिंग। टेस्टिंग करने के लिए सबसे पहले मैं इस पर लगा देता हूँ इसकी नोज़ल कुछ इस तरीके से, और अब करते हैं इसकी टेस्टिंग। तो चलिए गाइस, इसकी टेस्टिंग के लिए मैंने यहाँ पर थोड़े से पेपर के पीसेस को कट कर लिया है। तो अभी मैं करता हूँ इसको ऑन। ये ऑन हो चुका है। तो अभी हम करते हैं इसको टेस्ट। तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हैं इसने जो है सारे पेपर बहुत ही जल्दी साफ कर दिए हैं जैसा कि आप देख सकते हैं। और वो जो सारे पेपर्स हैं वो इस बैग में इकट्ठे हो गए हैं, शायद से आपको दिख रहे हो। तो गाइस अगर आपको ये अच्छा होगा लगा होगा तो कर दीजिएगा वीडियो को लाइक। और आप इसमें जो है बड़ी बैटरी लगा सकते हैं। मेरे पास कोई बड़ी बैटरी नहीं थी जिसकी वजह से मेरी जो मोटर है वो थोड़ी धीरे रन कर रही है, पर कोई बात नहीं, ये जो है बहुत ही अच्छा है, वायरलेस है, इसमें कोई वायरलेस भी वायर्स भी नहीं है। जैसा कि आप देख सकते हैं ये जो है खाली चार्जेबल है। इस वीडियो अच्छी लगी होगी तो कर दीजिएगा वीडियो को लाइक, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।
Like a Hellcat.